Hello friends, welcome to exam Soch पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे संपूर्ण मौलिक अधिकार यानी कि fundamental rights. सबसे पहले हम पढ़ेंगे मौलिक अधिकार के बारे में एंड उसके बाद में हम करेंगे मौलिक अधिकार से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। तो वीडियो बहुत ही शानदार ज़बरदस्त होगी और आपके सभी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो मौलिक अधिकार की विचारधारा अमेरिका के संविधान से भारतीय संविधान में ली गई है। अमेरिका के संविधान से मौलिक अधिकार की विचारधारा भारतीय संविधान में ली गई है और मौलिक अधिकार भारतीय संविधान में भाग तीन के अनुच्छेद बारह से पैंतीस में बताए गए हैं। भाग तीन के अनुच्छेद बारह से पैंतीस में मौलिक अधिकार बताए गए हैं भारतीय संविधान में और भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, यह आप ज़रूर याद रखिएगा। मौलिक अधिकार वाद योग्य या न्याय योग्य हैं, अर्थात मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर न्यायालय जाया जा सकता है। तो मौलिक अधिकार कैसे हैं? वाद योग्य हैं, न्याय योग्य हैं। मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर न्यायालय जाया जा सकता है। और मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन होता है? सर्वोच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों का संरक्षक होता है। मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर अनुच्छेद बत्तीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के अनुसार उच्च न्यायालय जा सकते हैं। तो अनुच्छेद बत्तीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय जाया जा सकता है। जब मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो तब सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय जाया जा सकता है। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास तक सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन वर्तमान समय में अगर बात करें तो छह मौलिक अधिकार भारतीय संविधान में दिए गए हैं, क्योंकि सातवां जो मौलिक अधिकार था वो संपत्ति का अधिकार था और संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा एक विधिक अधिकार बना दिया गया, जिसका उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ का में किया गया है। सभी मौलिक अधिकार, अब हम मौलिक अधिकार के बारे में पढ़ लेते हैं कि कौन-कौन से अधिकार किस अनुच्छेद में बताए गए हैं। तो पहला है समता का अधिकार, जो अनुच्छेद चौदह से अठारह में बताया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट है समता का अधिकार, जो अनुच्छेद चौदह से अठारह में बताया गया है। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में बताया गया है। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस से चौबीस में बताया गया है, शोषण के विरुद्ध अधिकार। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस में बताया गया है। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद उनतीस से तीस में संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार बताए गए हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो अनुच्छेद बत्तीस में बताया गया है, जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा है, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। अनुच्छेद बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा है अनुच्छेद बत्तीस को, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर सर्वोच्च न्यायालय पांच प्रकार की रिट जारी कर सकता है। पांच प्रकार की रिट सर्वोच्च न्यायालय जारी करता है मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर।
तो कौन कौन सी रिट हैं जो सर्वोच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर जारी करता है? पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी कि हेबस कॉर्पस। बंदी को मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना बंदी प्रत्यक्षीकरण का अर्थ होता है। सेकंड है परमादेश यानी कि मेंडमस। परमादेश का अर्थ है हम आदेश देते हैं। परमादेश का क्या अर्थ है? हम आदेश देते हैं। नेक्स्ट रिट है प्रतिषेध यानी कि प्रोहिबिशन। प्रोहिबिशन का मतलब है मना करना। फोर्थ रिट है उत्प्रेषण यानी कि सर्टियोररी, जिसका मतलब होता है पूर्णतया सूचित कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट है अधिकार परीक्षा यानी कि को वारंटो, जिसका अर्थ होता है कि आपका अधिकार क्या है। मौलिक अधिकार जो आपातकाल में निलंबित नहीं हो सकते। तो दो मौलिक अधिकार हैं जो आपातकाल में भी निलंबित नहीं किए जा सकते हैं। मौलिक अधिकारों को राष्ट्रपति निलंबित कर सकता है आपातकाल के दौरान, लेकिन दो अधिकार हैं जो मौलिक अधिकार निलंबित नहीं किए जा सकते हैं। अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 है जो आपातकाल में भी निलंबित नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद 20 में बताया गया है अपराध सिद्धि के संबंध में संरक्षण, और अनुच्छेद 21 में बताया गया है जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 21 में बताया गया है, और ये दो अधिकार आपातकाल में भी निलंबित नहीं किए जा सकते हैं। तो दोस्तों अब हम करने वाले हैं मौलिक अधिकारों से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। तो पहला क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? केवल राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति मौलिक अधिकारों को निलंबित कर सकता है और आपातकाल की स्थिति में मौलिक अधिकारों को निलंबित करता है भारत का राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में न्यायालय में कौन परिवर्तनीय है? मूल अधिकार हैं जो परिवर्तनीय हैं। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन विधान सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? अनुच्छेद 14 है, आर्टिकल 14 है जो विधान सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है, आर्टिकल 14 है। अगला क्वेश्चन, समानता का अधिकार भारतीयों के लिए सुनिश्चित करता है। तो समानता का अधिकार भारतीयों के लिए क्या सुनिश्चित करता है? धार्मिक समानता, आर्थिक समानता, सामाजिक समानता, यानी ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। समानता का अधिकार भारतीय नागरिकों को धार्मिक समानता, आर्थिक समानता और सामाजिक समानता को सुनिश्चित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में किसी भी रूप में अस्पृश्यता निषेध के लिए प्रावधान है? अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का निषेध बताया गया है। अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का निषेध बताया गया है आर्टिकल 17 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में प्रदत्त स्वतंत्रता का अधिकार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? ऑप्शन बी है जो सत्य नहीं है, भाषण व अभिव्यक्ति की आबाधित स्वतंत्रता। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किन अनुच्छेदों में शोषण के विरुद्ध अधिकार वर्णित है? तो किस अनुच्छेद में शोषण के विरुद्ध अधिकार बताए गए हैं? अनुच्छेद तेईस से चौबीस में शोषण के विरुद्ध अधिकार बताए गए हैं, आर्टिकल तेईस से चौबीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो कौन सा अनुच्छेद है जो बच्चों के शोषण से संबंधित है? आर्टिकल 24 है, आर्टिकल 24 है जो बच्चों के शोषण से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के अंतर्गत किस आयु के बालक को किसी खान अथवा अन्य संकट के सेवा में लगाए जाने का प्रतिषेध किया गया है? चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को प्रतिषेध किया गया है, चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षकरण याचिका हेबेस कॉर्पस रिट जारी किया जाता है? दोषपूर्ण पुलिस नजरबंदी में हेबेस कॉर्पस रिट जारी की जाती है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी व्यक्ति का अवैध निरोध के मामले में न्यायालय द्वारा जारीकृत परमादेश निम्न में से कौन है? बंदी प्रत्यक्षीकरण है, हेबेस कॉर्पस है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, बंदी प्रत्यक्षीकरण हेबेस कॉर्पस के अतिरिक्त निम्नलिखित में से किस याचिका को उच्च न्यायालय जारी कर सकता है? उत्प्रेषण, परमादेश, अधिकार परीक्षा है जो जारी कर सकता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बंदी प्रत्यक्षीकरण के अलावा उत्प्रेषण, परमादेश और अधिकार परीक्षा ये रिटें होती हैं जो उच्च न्यायालय जारी कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस याचिका रिट का शाब्दिक अर्थ होता है हम आदेश देते हैं? परमादेश का अर्थ होता है हम आदेश देते हैं। मेंडमस का अर्थ होता है कि हम आदेश देते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नोक्त समादेशों में से कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पदों को बचाने के लिए जारी किया जाता है? अधिकार परीक्षा है जारी किया जाता है, को वारंटो जारी किया जाता है। अगला क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सक्षम है? संसद, केवल संसद ही मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है, केवल पार्लियामेंट मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रिट की आवश्यकता होती है? बंदी प्रत्यक्षीकरण हेबेस कॉर्पस रिट की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस याचिका के अधीन किसी कर्मचारी को ऐसी कार्रवाई करने से रोका जाता है जिसके लिए सरकारी तौर पर वो हकदार नहीं है? अधिकार परीक्षा पर रोका जाता है, अधिकार परीक्षा पर। अगला क्वेश्चन, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित हैं? संविधान के भाग तीन में वर्णित हैं और संविधान के भाग तीन के अनुच्छेद बारह से पैंतीस में मौलिक अधिकार बताए गए हैं, अनुच्छेद बारह से पैंतीस में, और भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? संयुक्त राज्य अमेरिका में संवैधानिक मान्यता सर्वप्रथम मूल अधिकारों को प्रदान की गई और संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ही मौलिक अधिकारों को भारतीय संविधान में अपनाया गया है।
Next question, doctor Bhimrao Ambedkar ने भारतीय संविधान के किस भाग को सर्वाधिक आलोकित भाग कहा है? भाग तीन को, जिसमें मौलिक अधिकार बताए गए हैं, उसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान के आलोकित भाग कहा है। भारतीय संविधान का आलोकित भाग कहा है भाग तीन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में स्वतंत्रता के अधिकार बताए गए हैं, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में। अगला क्वेश्चन, अनुच्छेद उन्नीस में वर्णित स्वतंत्रताएं निम्नलिखित में से किसको प्राप्त हैं? केवल भारतीय नागरिकों को स्वतंत्रताएं प्राप्त हैं, केवल भारतीय नागरिकों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है? कार्यपालिका और विधायिका दोनों के विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है। अनुच्छेद 21 कार्यपालिका और विधायिका दोनों के विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो कौन सा अनुच्छेद है जो प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? अनुच्छेद उन्नीस से, आर्टिकल उन्नीस से जो प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से नागरिकों का स्वतंत्रता संबंधी सही अधिकार कौन सा है? भाषण तथा विचार व्यक्त करने का अधिकार स्वतंत्रता का अधिकार है, मौलिक अधिकार है भाषण तथा विचार व्यक्त करने का अधिकार। अगला क्वेश्चन, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के द्वारा दिया गया है? तो किस अनुच्छेद अनुच्छेद के द्वारा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है? अनुच्छेद 25 में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार बताया गया है, अनुच्छेद 25 में, आर्टिकल 25 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है? अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार बताया गया है, अनुच्छेद 32 में। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा किसे दी है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा है। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को और संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? 1978 में चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को एक मौलिक अधिकार बना दिया गया, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। अगला क्वेश्चन, चौवालीसवें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा किस मौलिक अधिकार को सामान्य वैधानिक अधिकार बना दिया गया? संपत्ति के अधिकार को वैधानिक अधिकार बना दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो इनमें से कौन सा है जो मौलिक अधिकार नहीं है? मौलिक अधिकार नहीं है, इनमें से कौन सा अधिकार है जो मौलिक अधिकार नहीं है? संपत्ति का अधिकार है जो एक मौलिक अधिकार नहीं है। अब संपत्ति का अधिकार अब एक वैधानिक अधिकार बना दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किन परिस्थितियों में निलंबित हो जाता है? आपात स्थिति की घोषणा के दौरान, सेना सदस्यों के संबंध में, जब सैनिक विधि लागू हो, या ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी परिस्थितियों में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी परिस्थितियों में। आपात स्थिति की घोषणा के दौरान सेना सदस्यों के संबंध में जब सैनिक विधि लागू हो तब आप संवैधानिक उपचारों का अधिकार यानी कि अनुच्छेद बत्तीस निलंबित हो जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के अंतर्गत बंदी प्रत्यक्षीकरण समादेश जारी करने का अधिकार किसमें निहित है? उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों में निहित है। बंदी प्रत्यक्षीकरण समादेश जारी करने का अधिकार हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों में निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? तो मूल अधिकार कौन सा नहीं है? संपत्ति का अधिकार आप अभी पढ़ चुके हैं। संपत्ति का अधिकार चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा अब एक वैधानिक अधिकार बना दिया गया। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप में इसके व्यवहार का निषेध करता है? अनुच्छेद सत्रह है जो अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है। यहाँ पर दोनों ऑप्शन एक ही हो गए हैं, तो अनुच्छेद सत्रह इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद सत्रह में बताया गया है अस्पृश्यता का उन्मूलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए रिट जारी की जाती है। उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा रिट जारी की जाती है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, मूल अधिकारों को परिवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है। तो मूल अधिकारों को कौन परिवर्तित कर सकता है? केवल संसद मूल अधिकारों को परिवर्तित कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समानता का अधिकार भारतीय संविधान के किन पांच अनुच्छेदों में दिया गया है? तो समानता का अधिकार किन पांच अनुच्छेदों में दिया गया है? अनुच्छेद चौदह से अठारह में समानता का अधिकार दिया गया है, अनुच्छेद चौदह से अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से मामले उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय की आधिकारिकता में आते हैं? मूल अधिकार का परावर्तन है जो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की आधिकारिकता में आते हैं। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? न्यायपालिका मूल अधिकारों का संरक्षक है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, न्यायपालिका मूल अधिकारों का संरक्षक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल अधिकारों पर आवश्यक प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसको है? केवल संसद को है। आवश्यक प्रतिबंध लगाने का अधिकार केवल संसद को है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध किससे है? धर्म की स्वतंत्रता से है। अनुच्छेद 25 का संबंध धर्म की स्वतंत्रता से है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदह वर्ष से कम आयु के बहुत से गरीब बच्चे पटाखे बनाने वाले कारखाने में काम करते हैं। इन कारखानों में बच्चों को काम देने से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है? शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है। शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार में कौन सी बात की स्वतंत्रता नहीं है? हड़ताल करने की आज़ादी, ये मौलिक अधिकारों में नहीं बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वाद में संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया गया? केशवानंद भारती में, केशवानंद भारती वाद में मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया गया संसद को, केशवानंद भारती वाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है जो विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार क्या है? एक विधिक अधिकार है संपत्ति का अधिकार। चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा एक विधिक अधिकार बना दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? अनुच्छेद 300 क्लोज का के अंतर्गत संपत्ति के अधिकार को रखा गया है, अनुच्छेद 300 क्लोज का के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान के अनुसार जो संवैधानिक अधिकार है किंतु मूल अधिकार नहीं है। संपत्ति का अधिकार अब एक संवैधानिक अधिकार है, मूल अधिकार नहीं है संपत्ति का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, मतदान देने का अधिकार होता है, एक नागरिक अधिकार होता है। मतदान देने का अधिकार एक नागरिक अधिकार होता है। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ पंचानबे में पारित अस्पृश्यता अपराध अधिनियम को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के नाम से जाना जाता है। अस्पृश्यता अपराध अधिनियम को सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार मूल संविधान का हिस्सा थे। मौलिक अधिकार भारतीय संविधान में मूल संविधान का हिस्सा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत परावर्तित किए जा सकते हैं? मौलिक अधिकार हैं जो परावर्तित किए जा सकते हैं। अनुच्छेद बत्तीस के अनुसार मौलिक अधिकार हैं जो परावर्तित किए जा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको टॉपिक वाइज वीडियोस कैसी लगती हैं, क्या हम टॉपिक वाइज वीडियोज़ और भी बनाएं, ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।